सांसे रोग देने मुकाबले में गुझरात ने दर्ज की जीत, आखिरी ओवर में कैसे हारी संजु सैमसन की टीमु गुझरात टाइटन्स ने राजस्थान रॉयल्स को 2 विकेट से हराया। इस तरह संजू सैमसन की टीम को सीजन की पहली हार मिली हालांकि इस हार के बावजूद राजस्थान रॉयल्स टॉप पर बना हुआ है गुजरात टाइटन्स को आखिरी 6 गेंदों पर 15 रन बनाने थे राजस्थान रॉयल्स के लिए आवेश खान आखिरी ओवर डाल रहे थे वहीं गुजरात टाइटन्स के लिए राहुल तेवतियां और राशिद खान क्रीज पर थे आवेश खान की पहली गेंद पर राशिद खान ने चौका लगाया इसके बाद 5 गेंदों पर 11 रनों की दरकार थी इस ओवर की दूसरी गेंद पर राशिद खान ने 2 रन बनाए अब राजस्थान रॉयल्स की मुश्किलें बढ़ने लगी गुजरात टाइटन्स को आखिरी 4 गेंदों पर 9 रन बनाने थे आवेश खान की तीसरी गेंद पर राशिद खान ने फिर चौका लगा दिया इस चौके के बाद गुजरात टाइटन्स की जीत तकरीबन तय नजर आने लगी अब 3 गेंदों पर महज 5 रनों की दरकार थी इस ओवर की 4 गेंद पर राशिद खान महज 1 रन बना सके अब शुभमन गिल की टीम को जीतने के लिए 2 गेंदों पर 4 रनों की दरकार थी लेकिन 5 गेंद पर तीसरे रन लेने के प्रयास में राहुल तेवतिया रन आउट हो गए लेकिन इस बीच दोनों बल्लेबाजों ने दोड़ कर 2 रन पूरे कर लिए इस तरह आखिरी गेंद पर गुजरा टाइटन्स को जीत के लिए 2 रन बनाने थे जबकि टाइ के लिए 1 रन लेकिन राशिद खान ने चौका लगाकार अपनी टीम को रोमांचक जीत दिला दी